नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर, जिस पर हम आपको बताते हैं कि किस तरह आप अपने प्यार को वापस पा सकते हैं। किस तरह अगर आपका प्यार आपसे दूर चला गया है तो आप उसे अपने पास वापस किस तरह ला सकते हैं, किस तरह आप अपना काम करवा सकते हैं किसी व्यक्ति से। तो आइए मैं आपको बताती हूँ कि क्या तरीका, क्या टोना, क्या vashikaran mantra है जिसके प्रयोग से आप किसी को अपने वश में कर सकते हैं। और उसके लिए जो सामग्री आपको चाहिए वो आपको आपके घर में ही मिल जाएगी। लोग कहते हैं कि हम कहीं बाहर नहीं जा सकते, कोई सामग्री नहीं ला सकते, तो किस तरह घर की ही सामग्री से, आपकी रसोई घर में मौजूद ही चीज़ों से आप vashikaran कर सकते हैं, आइए मैं आपको बताती हूँ। इसके लिए आपको आवश्यकता है मात्र 21 काली मिर्च के दानों की। जी हाँ, मात्र 21 काली मिर्च के जो दाने हैं, इनके प्रयोग से आप किसी व्यक्ति को वश में कर सकते हैं, किसी को अपना बना सकते हैं। तो आइए मैं बताती हूँ कि आपको करना क्या है इन 21 काली मिर्च के दानों से कि वो व्यक्ति आपके वश में हो जाए। आपको करना क्या है, आपको सुबह उठकर 6 से 7 बजे के बीच में एक स्थान पर बैठना है और उस व्यक्ति का ध्यान करना है जिसे आप अपने वश में करना चाहते हैं, और एक मंत्र का उच्चारण करना है इन 21 काली मिर्च के दानों को हाथ में लेकर। जब आप इन 21 काली मिर्च के दानों को हाथ में लेकर उस व्यक्ति का नाम लेंगे, वो मंत्र का उच्चारण करेंगे, तो व्यक्ति स्वयं आपके पास खिंचा चला आएगा। तो आइए अब मैं आपको बताती हूँ कि वो मंत्र क्या है, वो सिद्ध मंत्र क्या है जिसके उच्चारण से आप उस व्यक्ति को अपने पास ला सकते हैं, उस व्यक्ति को अपना बना सकते हैं। तो सुबह 6 से 7 बजे के बीच में उठिए, एक स्थान पर बैठिए और इस तरह 21 काली मिर्च के दानों को अपने हाथ में लीजिए और मंत्र जो मैं आपको बताने जा रही हूँ इसका उच्चारण आपको 21 बार करना है। तो आइए मैं बताती हूँ आपको कि वो मंत्र क्या है, और वो मंत्र है ओम क्लीम क्लूम मम वश्यम करुम भवंती स्वाहा। ओम क्लीम क्लूम मम वश्यम करु भवंती स्वाहा। दोस्तों, मम के बाद आपको उस व्यक्ति का नाम लेना है जिसे आप वश में करना चाहते हैं। मान लीजिए किसी महिला को वश में करना है, उनका नाम है नीलम, तो किस तरह मंत्र का उच्चारण आप करेंगे? मंत्र का उच्चारण आप करेंगे ओम क्लीम क्लूम मम नीलम वश्यम करंती स्वाहा। ओम क्लीम क्लूम मम नीलम वश्यम करंती स्वाहा। तो इस तरह आपको 21 बार मंत्र का जाप करना है। 21 ही जो काली मिर्च के दाने हैं उन्हें अपने हाथ में रखना है। उसके बाद मात्र 2 दिन इन दानों को अपने पास रखिए, संभाल कर रखिए, किसी की नज़र इन पर नहीं पड़नी चाहिए, ये दाने सिर्फ और सिर्फ आपके पास होने चाहिए। उसके बाद वो व्यक्ति जिसे आप वश में करना चाहते हैं, आपकी प्रेमिका है, आपके प्रेमी हैं, कोई भी जिन्हें आप वश में करना चाहते हैं, उनके आंगन में, उनके घर के आसपास जाकर इन दानों का छिड़काव करना है आपको। जी हाँ, जब आप दो दिन बाद इन दानों का छिड़काव उनके घर के आसपास करेंगे और जैसे ही उनके कदम इस काली मिर्च के दानों पर पड़ेंगे, ये सोचिए वो कदम आपकी ओर बढ़ रहे होंगे। जी हाँ, वो आपकी ओर दौड़े चले आएंगे और सिर्फ और सिर्फ आपसे बात करना पसंद करेंगे, सिर्फ और सिर्फ वही करना चाहेंगे जो आप चाहते हैं। तो अगर आप चाहते हैं ऐसा हो तो इस विधि का सही तरीके से प्रयोग कीजिए। और आपको कोई भी समस्या है, कोई भी परेशानी है तो टीवी पर दिए गए नंबर्स पे हमारे गुरुजी से बात कर सकते हैं। गुरुजी को आप कॉल करेंगे, उनको अपनी समस्या बताएंगे तो वो आपको एक समाधान बताएंगे। वो आपको बताएंगे कि किस तरह आप अपनी समस्या का समाधान कर सकते हैं, किस तरह आप अपनी परेशानी से बाहर आ सकते हैं, किस तरह आप खुश रह सकते हैं। जय माता दी।